जिला मुख्याले धरमशालास ते जोनल अस्पताल में इसराइल की महला प्रेटक ने खूब भुर्दंग मचा है इस तोरान विदेशी महला ने पुलिस राप पर भी हमला किया वहीं पुलिस बाहन और अस्पताल के खिड़की का शिशा भी तोड़ दिया महला को देखकर ये लग रहा था कि जैसे वह अपने कंट्रोल में नहीं है ऐसे में पुलिस भी उस पर कारवाही करने में खुद को असमर्थ पा रही थी यही नहीं महला प्रेटक ने पुलिस कर्मियों से भी हाथ अपाई गी जोनल अस्ताल में महला प्रेटक को प्रात्मिक उपचार उपरांत टांडा रेफर कर दिया गया पुलिस मामले की जांच में जूटी है जानकारी के उनसार सुभा मेकलोड गंस पुलिस की टीम जब गश्ट पर थी तो गश्ट पाईटी की सूचना मिले की एक विदेशी महला हुर्दंग मचा रही है जिस पर पुलिस टी को नोच दिया यही नहीं जोनल अस्टाल धरमशाला के एमरजनसी कख्ष के बाहर पुलिस बाहन से उतर दिस में महला प्रेटक ने पुलिस बाहन का शिशा भी तोड दिया पुलिस कर्मी उसी अस्टाल पहुंचने पर उतारते रहे लेकिन वह उतरी नहीं जिस पर किया जाना था एमर्जनसी में तनास स्टाफ दोरा महिला प्रेटक को काबू ना कर पाने की चलते महिला पुलिस थाना में से महिला स्टाफ को बुलाया गया इस दोरान भी महिला प्रेटक ने महिला पुलिस कर्मी को नोच दिया इसी बीच गुस्ते में आकर महिला प्रेटक एमर्जनसी कक्ष के खिर्कियों का कांच भी तोड़ दिया जिस से उसके हाथ में भी चोट आई है जोनन अस्पिताल धरमशाला में उसे प्राथमेक उपचार के बाद टांडा रैफर कर दिया गया महिला पुलिस करमशाली ने बताया कि विदेशी महिला बेकाबू होने के चलती उसने पुलिस करमशाली पर हमला किया जिस कारण पुलिस करमियों को भी चोटे आई हैं और साथ ही उस विदेशी महिला ने अस्पाल के खिर्की वो पुलिस की गाड़ी का शिशा भी तोड़ द जूनिल अस्पताल धरमशाला की सीठीयर मेडिकल सूप्रीडेंटर ने बताया कि पुलिस गर्मी एक विदेशी महला को जूनिल असपताल में लेकर आये हैं विदेशी महिला ने पुलिस कर्मियों को काटा है और अस्पिताल की शिशे तोड़ दिये हैं अस्पिताल की संपत्ति को नुकसान पहुंचाने पर इस बारे में पुलिस में शिकायद की जाएगी आज सुबाई एक फुलिस वाले फुकर सहिए के ओफ और फॉर्नर्स को लेके आए थे जो की काफी अग्रसिव थी और कंट्रोल नहीं हो दी थी पुलिस वालों को कि उसने काटने की कोशिश की हमारे केजलटी में उसने एक दो शिशे तोड़े हैं काफ़ी अग्रासिर थी उसको सेडेशन देके अब उसको टंडा रैफर किया है पुलीस वाले उसको टंडा लेके जाते हैं तो सार को शीशे तोड़े हैं उसके खलाब भी आपको कोई मामला अगर्ट करेंगे जिला कांग्रा एसपी दिनेश कुमार ने बताया कि मैकलॉड गंस पुलिस को सुभा एक विदेशी मेहला के बारे में सूचना मिली थी जिस पर पुलिस टीम उसे जोर्नल अस्पटाल लेकर आए विदेशी मेहला की हालत ठीक नहीं है तथा वो अपना पता भी नहीं बता पा रहे हैं मामले की जांच की जा रहे हैं मेहला के ठीक होने के उपराद उसके पोस्ट मार्टम बवीजर की जांच की जाएगी और उसमें कमिया पाई जाती है तो विदेशी पंजिकन अधिनियम की तेहद मामला दर्स किया जाएगा विरेशी महला ने पुलिस टाप पर भी हमला किया था जब तक महला ठीक नहीं होती है तब तक कोई कारवाही नहीं की जा सकती जा सकती अभी ये जानकार भी मिल रही है कि उसको डॉक्ट साथ ने टांडा रैफर कर दिया है तो इसके अभी चांट चल रही है अंटिल एंडरलेस जब तक वो पीसफूर कंडिशन में नहीं आती है तब तक अभी इसके बारे में कुछ बताया नहीं जा सकता है क्योंकि अभी उसकी नैशनलिटी के बारे में भी और उसका एडरस क्या है उसके बारे में भी पता नहीं चांपा रहा है